बीना सोचे काम करना और बीना कुछ काम किये सोचते रहना 100% असपलता देता है। जब भी आपको लोग बोलने लग जाए कि आप पागल हो गए हो तो आप समझ जाना आप सही राश्ते पर है। सीखते रहना जो सीख रहा है वो जिन्दा है जिसने सीखना बंद किया वो जिन्दा लास है। सकसेज एक्सपीरियंस से आती है और एक्सपीरियंस बैड एक्सपीरियंस से आता है। जिस नजर से आप इस दुनिया को देखेंगे, ये दुनिया भी बिल्कुल आपको वैसी ही दिखेगी। आप जो सोचते हैं, वो आप बन जाते हैं। अगर आप उस इंसान की तलास कर रहे हैं, जो आपकी जिन्दगी बदलेगा, तो आईने में जाकर खुद को देख लें। अगर आपके पास जरुरत से ज़्यादा है तो उसे उनसे सेर कीजिए जिन्हें इसकी सबसे ज़्यादा जरुरत है। सफलता हमेशा अकेले में गले लगाती है, लेकिन असफलता हमेशा आपको सब के सामने तमाचा मारती है, यही जीवन है। अच्छा बोलो, अच्छा सुनो और अच्छा देखो, किसी भी काम में अगर आप अपना 100% देंगे, तो आप सफल हो जाएंगे। जब हम बोलते हैं आसान है और जवाब मांगते हैं तो जवाब मिल जाता है। जो मन करे खुल के करो, क्योंकि ये दिन दुबारा नहीं आने वाला। सीखो सबसे लेकिन फॉलो किसी को मत करो। जिसको सवाल करने की आदत है, वो चाहे किसी भी फिल्ड में जाएगा, वो काम्याब हो जाएगा। जो कुछ भी करो, एक जुनून के साथ करो, वरना मत करो। याद रखिए हर बड़े की सुरुगात छोटे से होती है। हमेशा याद रखो, आप अपनी प्रॉबलम से कई गुना बड़े हो। आपको खुद की नजर से उठना है, जो इनसान खुद की नजर से उठ गया, वो दुनिया की नजर से अपने आप उठ जाएगा। दुनिया आपको चड़ाएगी और कभी गिराएगी, दुनिया का काम ही यही है, बस आपको इन सब बातों का कोई भी फर्क नहीं होना चाहिए। या तो किसी बड़े छाते की नीचे खड़े हो जाओ, और खुद ही वो छाता बन जाओ, यानि खुद पावर्फुल बन जाओ, सच कहूं तो मुझे कभी डर नहीं लगता, क्योंकि मैं यह मानता हूं कि I am the great, आपको हमेशा खुश रहना है, अब सवाल यह उठता है कि आप लाइफ को positive side से देखते हो, तो आप खुश होते हो, और जब भी आप लाइफ को negative side से देखते हो, तो आप दुखी होते हो, सही track क्या है, हर situation की positive side को देखना ही सही track है, अपने आप से मुकाबला करते जाओ, वहाँ कोई भी रिस्क नहीं है, हारे तब भी आपकी जीत ह और जीते तब भी, बाकी सब मर जाता है, लेकिन वो inspiration नहीं मरती, जो अंदर ही अंदर जलती रहती है, इस दुनिया में डिजायर से बड़ी निर्मारकारी पावर और कोई नहीं है, जितना आप बुराई को देखोगे, उतना दुखी होगी, और जितना आप दुखी होगे उतना ही दुखी करोगे, दुनिया को आप तब तक नहीं बदल सकते, जब तक आप खुद को नहीं बदलोगे, इस दुनिया में magic नाम की कोई चीज नहीं है, सिर्फ खेल है, जिसमें रुची है वो करो, जब आपको पता है कि इस race में आप जरूर हारेंगे, तो उस race में भ खराब अन्हो से, हर एक के अंदर कोई न कोई सकती है, जो इस पूरी दुनिया में किसी में नहीं है, बस तुम्हें उस सकती को जानना है, आपकी willpower के आगे दुनिया की कोई भी ताकत टिक नहीं सकती, हमेशा learning पर फोकस करो, earning पर नहीं, earning तो हमेशा future है, और learning हमेशा present moment प पड़ा होगा, उसकी success भी उतनी ही अधिक बड़ी होगी, केवल इच्छा से कुछ भी परिवर्तन नहीं होता है, नेड़य करने से कुछ परिवर्तन हो सकता है, लेकिन आपका एक अटल निश्चे सब कुछ बदल सकता है, मेरे जीवन का mission क्या है, इंडिया के अंदर और प अगर मेरे जैसा न बोलने वाला दब्बू लड़का, अगर stage पर जाकर बोल सकता है, तो दुनिया का कोई भी ब्यक्ति कुछ भी कर सकता है, जब आपको ऐसी चीजों की खोज करनी है, जो आज तक किसी ने नहीं किया, जब यह desire आप में पनब जाए, तो फिर आपको कुछ में लगा देगा, आज जो कुछ भी हूँ, अपनी असफलताओं की वज़ा से हूँ, गिर गए तो क्या हुआ, गिरता भी वही है, जो चलता है, बस आपको इतना करना है कि उठकर फिर से चलना है, ये आपकी जिंदगी एक के बाद एक बाल के रूप में औसर देती है, या फिर फेलियर, क्या फर्क पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है, बस आप अपना काम करते जाईए, क्योंकि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, ये सभी विचारधारा संदीप मायस्वरी जी के हैं, अगर इनके विचारों को आप अपने जीवन में अपलाई करत हैं, तो आपकी जीवन में सपलता जरूर मिलेगी, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अगर कोई राय है, तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब